हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो बच्चों आज का जो वीडियो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कैसे? तो आज का वीडियो हम बना रहे हैं JEE- Mains और नीट, इन दोनों में क्या सिमिलरिटी है, कितनी सिमिलरिटी है। आपको पता है कि JEE- Mains का जो पेपर है या JEE- Mains के जो पेपर है वो नीट से पहले होते हैं, ठीक है। एक पेपर, एक जो है वो जनवरी अटेम्प्ट जो है वो जा चुका है, उसका रिजल्ट भी आ चुका है एक दो दिन पहले, ठीक है। और एक अप्रैल में एक और अटेम्प्ट लगेगा JEE- Mains का। अब 2023 में जब JEE- Mains का पेपर हुआ, वही दो अटेम्प्ट हुए, एक तो जनवरी अटेम्प्ट हुआ, एक जो इसके बाद में अप्रैल अटेम्प्ट हुआ, इसके बाद में जो मई में, मई के फर्स्ट वीक में नीट का एग्जाम हुआ। तो आज हम ये देखेंगे, देखो दोनों में कितनी ज्यादा सिमिलरिटी है कि जिस पैटर्न पर क्वेश्चन जो वो JEE- Mains में पूछे गए थे उसी पैटर्न पर क्वेश्चन नीट में पूछे गए। ये एक मैंने जो है वो JEE- Mains 2023 और NEET-2023 का एक छोटा सा कंपैरिजन किया है। मतलब यहां पर मैंने क्या किया है, JEE- Mains के दोनों अटेम्प्ट लिए हैं, दोनों अटेम्प्ट, जनवरी अटेम्प्ट 2023 का और अप्रैल अटेम्प्ट 2023 का, ये दोनों अटेम्प्ट जो है वो मैंने यहां पर क्वेश्चन सिलेक्ट करे इनमें से, और फिर ये देखा कि भैया वास्तव में जो है वो उन दोनों अटेम्प्ट में और नीट का जो chemistry का पेपर, ये एनालिसिस केवल chemistry का है भैया, फिजिक्स को अगर एनालाइज करोगे वहां पर भी आपको इस तरह की सिमिलरिटी दिख जाएगी। तो मैंने ये देखा यहां पर यार बहुत सारे क्वेश्चन, जैसे लगभग 17 क्वेश्चन chemistry में ऐसे हैं जो या तो सेम कंसेप्ट के हैं या फिर उसी कंसेप्ट के आसपास, कहने का मतलब जो कंसेप्ट JEE- Mains में पूछा गया था सेम टू सेम उसी कंसेप्ट के आसपास की चीजें जो है वो नीट में पूछी गई है। और ये जो चीज है ये मैं विथ प्रूफ आपको अभी यहां पर बताने वाला हूं कि यार कितनी सिमिलरिटी। आप देखो कि chemistry में 45 क्वेश्चन आपको करने होते हैं और 45 में से 17 क्वेश्चन, आप देखो कि 35-40% कवरेज जो है वो JEE- Mains कवर कर रहा है नीट के पेपर में से, और ये केवल chemistry है। आप फिजिक्स उठा के देखोगे तो फिजिक्स में भी लगभग इतना ही पोर्शन। कहने का मतलब अगर आपने JEE- Mains के पेपर सॉल्व नहीं किए तो हो सकता है बाकी सारे नीट एस्पिरेंट से आप एक कदम पीछे हो जाओ। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि यार JEE- Mains के जो पेपर है ना, वो जनवरी अटेम्प्ट और जो अप्रैल अटेम्प्ट जो होने वाला है, देखो जनवरी अटेम्प्ट के सारे पेपर जो है मैं पीडीएफ में डाल दूंगा, Telegram चैनल जो है मैंने बनाया हुआ है उस पर जो है वो सारे मैं शेयर कर दूंगा, केवल, अ, फिजिक्स और केवल chemistry के, maths आपके काम का नहीं है तो वो शेयर करने का भी कोई मतलब नहीं है, वो सारे पेपर जो है मैं डाल दूंगा उस पर, तो आप वहां से डाउनलोड करना, उसका प्रिंट निकलवाना, बाद में सॉल्व करना, ऐसे नहीं मोबाइल में देख रहे हो ना, उससे आउटपुट इतना अच्छा नहीं आता है। आप जो है वो देखो जरा कि पहले हम इसको देखते हैं, देखो कितनी सिमिलरिटी, कितनी ज्यादा सिमिलरिटी है दोनों में, है ना। जैसे यहां पर कि हमारे पास जो नीट में क्वेश्चन आया बैलेंसिंग ऑफ रेडॉक्स रिएक्शन का। अब इसमें देखना क्या दे रखा है, C R two O seven minus two, ये question same to same JEE Mains का क्वेश्चन है 2023 में, C R two O seven minus two, है ना। ये जो पीडीएफ मैंने जो बनवाई है इसमें थोड़े बहुत जो प्लस माइनस या ऑप्शन में करेक्शन हो सकते हैं, लेकिन वास्तव में आप एक्चुअल पेपर जो है मिला के देख लेना। अभी केवल जो है वो हम आइडिया ले रहे हैं कि कितनी सिमिलरिटी है, या तो सेम क्वेश्चन आएगा या उसी कंसेप्ट के, जैसे JEE- Mains का कंसेप्ट है उसी कंसेप्ट के आसपास का क्वेश्चन जो है नीट में पूछा गया है, ठीक है। तो देखो वही Same to same balancing का क्वेश्चन, इसमें जो वो आयरन प्लस टू दे दिया, यहां पर आयरन की जगह सल्फाइट आयन दे दिया, और वही एसिडिक मीडियम में उसको बैलेंस करना है, एसिडिक मीडियम में इसको बैलेंस, बैलेंसिंग का क्वेश्चन आया। ये क्वेश्चन JEE- Mains में पहले पूछा गया, इसके बाद में Same to same question कहां आ गया, नीट में आ गया। ये लो जी, हो गया काम, ठीक है। फिर देखो जरा और आगे चलते देखो कितनी ज्यादा सिमिलरिटी है। आपको जो है वो मैं आज ये वीडियो में यही बताने वाला हूं, दोनों में कितनी ज्यादा सिमिलरिटी है। फिर देखो कोऑर्डिनेशन chemistry का क्वेश्चन, ध्यान से देखो जरा कि which complex compound is most stable, complex की स्टेबिलिटी पूछी है JEE- Mains में। देखो which of the following complex is octahedral diamagnetic and most stable, ये लो जी वापस से सिमिलर क्वेश्चन, दोनों में स्टेबिलिटी पूछी है। अगर आप JEE- Mains के पेपर पिछली बार सॉल्व कर लेते, अगर जो रिपीटर है मैं खास करके उनकी बात कर रहा हूं, तो अगर आप JEE- Mains के पेपर सॉल्व करते तो कम से कम आपको 35 क्वेश्चन का पूरे में फिजिक्स chemistry मिला के बेनिफिट होता। और जो बच्चा रिपीटर है जिसने लास्ट ईयर मेहनत करी थी, ठीक है, वो मेरे ख्याल से जो है वो ज्यादा दूर आप नहीं रहे होंगे। आप दो चार क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन की ही बात होती है, यहां 35 क्वेश्चन का डिफरेंस आ रहा है। तो इस बार आप ये गलती मत करना, आपको पेपर सॉल्व करने हैं मेरे भाई, करने हैं। अभी जनवरी अटेम्प्ट के पेपर जो है मैं डाल रहा हूं, अप्रैल अटेम्प्ट जब होगा तो उसके पेपर भी मैं पीडीएफ बना के जो है वो डाल दूंगा। तो आप जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यहां तक आए हो तो। अक्सर जो है वो सब्सक्रिप्शन जो है वो उस रेशियो में नहीं मिलता है जिस रेशियो में वीडियोस के व्यूज जाते हैं, लेकिन यहां आपको फायदा ही होने वाला है। अपना ईगो साइड में रखो, सब्सक्राइब करो। वैसे मैं ज्यादा बोलता नहीं हूं सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है ना, लेकिन आपको अगर फायदा लगे, बेनिफिट लगे तो सब्सक्राइब कर लेना। तो देखो जरा सेम क्वेश्चन, सेम सिमिलरिटी का क्वेश्चन, मैं आपको वापस से बोल रहा हूं, क्वेश्चन हो सकता है कि थोड़ा बहुत जो कंसेप्ट के आसपास का हो, एग्जैक्ट सिमिलर भी नहीं आएगा, क्योंकि भाई ये तो फिर शाक, साक का सवाल हो गया ना कि एग्जैक्ट जो क्वेश्चन JEE- Mains में आया वो नीट में, एनटीए में उठा, एनटीए ने नीट में उठा के, ऐसा थोड़ी ना होता है। लेकिन अगर आपने इसके आसपास का कंसेप्ट कवर कर लिया ना, कंसेप्ट इसने दे रखा ऑक्टाहेड्रल डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स दे रखा है, इसने मोस्ट स्टेबल, तो इस क्वेश्चन के आसपास का सारा कंसेप्ट कवर करते हुए आपको चलना है, पेपर इसी तरीके से सॉल्व करना है। एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं आएगा, एग्जैक्टली मैं गारंटी नहीं लेता हूं कि एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा ना, लेकिन सिमिलर कंसेप्ट का क्वेश्चन जो आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। आप और देखना जरा, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप यहां पर देखो जरा, कंडक्टिविटी का क्वेश्चन पूछ रखा है, सेम कंसेप्ट का क्वेश्चन जो JEE- Mains में आया हुआ है कि the conductivity of centimolar solution of KCl at जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड, ये ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स दे रखा है, रेजिस्टेंस ऑफ सेल कंटेनिंग, अब रेजिस्टेंस इसने पूछ लिया। अब इधर देखो जरा कि रेजिस्टिविटी ऑफ 0.2 मोलर, दोनों में मोलर कंडक्टिविटी, दोनों में जो वो एक ही चीज जो है वो क्या होगी, आ, मतलब आप देखो सेम ऑलमोस्ट नियर सा कंसेप्ट जो है वो लग रहा है दोनों में, ठीक है। तो ये चीज ध्यान दो और देखो जरा और कितनी सिमिलरिटी है, ये देखना जरा कि अभी तो मेटलर्जी की बात हम नहीं करेंगे 2024 में, क्योंकि मेटलर्जी जो है वो हटा दिया है, लेकिन हमें जो है वो ये देखनी है कि दोनों में कितनी सिमिलरिटी है, क्योंकि अब अगर मेटलर्जी का क्वेश्चन नहीं आएगा कोई दिक्कत नहीं, इसकी जगह दूसरे चैप्टर से आएगा तो वहां पर सिमिलरिटी होने की संभावना क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है ना। जैसे इसमें जो है पूछा not taken place blast furnace between जो है 900 1500 केल्विन टेम्परेचर ड्यूरिंग, ये क्वेश्चन जो है ना वो किसका, एलिंगम डायग्राम का क्वेश्चन है। कैसे है कि कौन सा किसका रिडक्शन करता है कौन सा नहीं करता है, तो ये देखो सेम टू सेम क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर एलिंगम डायग्राम से आया है, कौन किसको रिड्यूस करेगा कौन किसको रिड्यूस नहीं करेगा। अगर ये जो है वो आपने ठीक से पढ़ लिया होता, JEE- Mains के पेपर सॉल्व कर लिए होते, तो आपका ये क्वेश्चन पक्का जो है क्या हो जाता, क्लियर हो जाता लास्ट ईयर, ठीक है। और चलते हैं देखो जरा आगे और देखना जरा, मैं कह रहा हूं ना कि कम से कम 17-18 क्वेश्चन में सिमिलरिटी है। एक क्वेश्चन तो ऐसा है जो JEE- Mains में दो बार आया और सेम टू सेम जो वो नीट में पूछ लिया गया, अभी उसकी भी बात करेंगे। आप देखना जरा कि अगला क्वेश्चन जो है आपको ये बोल रहा है, थर्मो का क्वेश्चन है, which among the following option is the correct relation between change in enthalpy, internal energy का रिलेशन पूछा है, delta H delta E plus delta N G R T, है ना। देखो जरा कि ये देख लो, ये देख लो, देख लो, देख लो, देख लो, सेम क्वेश्चन जो है वो कहाँ आया हुआ है, JEE- Mains में आया हुआ है। और देखना जरा कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अपने पास ये रहा, देखो स्ट्रक्चर से क्वेश्चन आया कि किसमें कितने बॉन्ड है, आपको ये पूछ रहा है कि किसमें कितने बॉन्ड है, ठीक है। हाँ, अब देखो एग्जैक्टली तो सिमिलरिटी हर जगह नहीं हो सकती ना। यहां पर आप देखो आपको दे रखा है फोस्फो, अ, मतलब ये पर ऑक्सी, ये थोड़ा सा जो मिसप्रिंट है यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, इसमें किसमें कितने बॉन्ड है आपको ये पूछ रखा है, ठीक है। जबकि दूसरी तरफ यहां पर आना जरा, देखो क्या पूछ रखा है आपको, आपको जो इसमें वही देखो जरा कि किसमें कौन सा बॉन्ड है, है ना। अगर इस तरह के क्वेश्चन आपने JEE- Mains को सॉल्व कर लिया होता तो ये क्वेश्चन, हालांकि क्वेश्चन जो है वो ज्यादा मुश्किल नहीं है, ये वाला तो आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं, देखिएगा जरा ये वाला देखना जरा, हाँ यहाँ आओ, क्या इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन है। अब इक्विलिब्रियम में देखो क्या पूछ रखा है, डेल्टा जी पूछ रखा है, सेम कंसेप्ट का question, the delta G gives free energy change, आपको सेम टू सेम जो है इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन, ऐसा ही क्वेश्चन जो है यहाँ पर भी है, ठीक है। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखो मेरा मोटिव यहाँ पर आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाना नहीं है, ये सारे क्वेश्चन 2023 में आपको मिल जाएंगे तो सॉल्व आपने कर लिए होंगे, है ना, ये मैं उम्मीद करता हूं आपसे। ट्रैंकुल, ट्रैंकुलाइजर्स का क्वेश्चन जो वो आया, chemistry एवरीडे लाइफ का क्वेश्चन आया यहाँ पर, ये chemistry एवरीडे लाइफ का क्वेश्चन है ना, और क्या पूछा देखो, some tranquilizers are listed below, which one of the following belongs to barbiturate. ठीक है, अब यहाँ पर देखना कि ये तो है नीट का क्वेश्चन, JEE- Mains में आया among the following the number of tranquilizers. ये लो जी, ट्रैंक्विलाइजर्स का क्वेश्चन JEE- Mains अप्रैल और जनवरी अटेम्प्ट सॉल्व कर लिया होता तो क्वेश्चन सही हो जाता। इसके आसपास की बातें आपको चेक करनी है, ऐसा नहीं है कि एज it is question पढ़ के रट के चले जाओ ना, रटने से काम नहीं चलेगा भैया, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि बोलते हैं ना कि नकल में भी अक्ल की जरूरत होती है, बस वही बात है कि आसपास का कंसेप्ट कवर करते हुए चलना है। JEE- Mains का क्वेश्चन आया पॉलीमर से, हालाँकि टॉपिक जो वो हटा दिया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ सिमिलरिटी चेक करें कि कितनी सिमिलरिटी होती है, मैच द कॉलम, है ना, ये क्वेश्चन था। और इसमें देखना जरा क्या पूछा है, पॉलीक्लोरोआइसोप्रीन, ठीक है, या क्लोरोप्रीन या नियोप्रीन के बारे में जो दे रखा है, और नीट में क्वेश्चन आया किसके बारे में, polymerization product of neoprene, neoprene से क्वेश्चन आया। अब मुझे बताओ और क्या चाहिए, और क्या बच्चे की जान लोगी, इतनी ज्यादा सिमिलरिटी। और अभी तक आपने अगर JEE- Mains के पेपर नीट के लिए सॉल्व नहीं करे तो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कर लो, कर लो, कर लो, ठीक है। अगर नहीं करोगे तो एकदम पीछे हो जाओ। खास करके मैं रिपीटर बच्चों से बात कर रहा हूं, मेरे भाई पिछले साल जो गलती करी थी इस साल हमें वो गलती नहीं करनी है। और आगे आ जाओ और देखो जरा कि यहां पर देखना, <clears throat> ये लो, अब ऑर्गेनिक की बात आते हैं। क्वेश्चन देखो क्या है, decreasing order of dehydration of the following alcohol. Dehydration का डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है, है ना। यहां देखो जरा क्या है, which of the following will be most rapidly dehydrate under the acidic condition. Dehydration का ऑर्डर पूछा है। और बताओ और क्या सिमिलरिटी चाहिए, नीट का पेपर लीक हो चुका था, अगर सॉल्व कर लेते तो, नहीं किया तो भैया आपकी गलती है, इस बार मिस्टेक मत करना। और देखो, और देखो, सॉलिड स्टेट, सॉलिड स्टेट, हाँ देखो, the cubic solid is made up two element X and Y, atoms of X present at every alternate corner, one of the at the centre of cube, Y is one third of the total faces, the empirical formula. Solid state हट गया है, कोई दिक्कत नहीं है, यहां से हटा, इसका वेटेज किसी और चैप्टर में जाएगा। यहां देखो compound formed by two element A and B. अब यार देखो एग्जैक्टली तो कैसे हो सकता है, A occupy one third of tetrahedral void, compound A X B Y पूछा है। यहां पर जो है वो इसका formula same to same formula, यहां पर Same to same concept का क्वेश्चन। अगर आप ये वाला क्वेश्चन कर सकते हो तो ये वाला भी क्वेश्चन बहुत आराम से आप सॉल्व कर सकते हो। और आ जाओ और देखो जरा और कितनी सिमिलरिटी, और कहाँ कहाँ देखो क्वेश्चन, ये देखना अरे यार बहुत ही देखो कि क्वेश्चन देखो जरा कितनी सिमिलरिटी है ना। Select the correct statement from the following. Atoms of all element are composed of two fundamental. The mass of electron is this. The, uh, all isotope of, uh, chemical, uh, properties a given element show same. ये इसमें थोड़ा सा जो है वो मिसप्रिंट है, है ना, कि ये पीडीएफ बहुत जल्दबाजी में तैयार करी हुई है, तो इसलिए जो मैंने क्रॉस करेक्शन इसको देखा नहीं है। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन मतलब क्वेश्चन जो है वो स्टेटमेंट वाला है, इधर देखना जरा।
JEE- Mains के क्वेश्चन में देखो क्या आया, physical properties of isotope hydrogen are different. Isotope से क्वेश्चन आया है, अगर ये क्वेश्चन कर लेते तो ये क्वेश्चन कवर हो जाता है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी पढ़ के जाना, बिना एनसीईआरटी के मत जाना भैया एग्जाम में, एनसीईआरटी पढ़नी पढ़नी आपको, है ना। तो देखो जरा कि कितनी सिमिलरिटी है, है ना, मास डिफरेंस बिटवीन आइसोटोप, ये आइसोटोप से क्वेश्चन, आइसोटोप से नीट पे क्वेश्चन, दोनों से सेम टॉपिक से क्वेश्चन आया। और देखना जरा, और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मेरा मोटिव जो है वो पेपर सॉल्व करवाना नहीं है, आपको बताना है कि प्रूफ के साथ बताना कि कितनी सिमिलरिटी है दोनों पेपर में, लास्ट ईयर कितनी सिमिलरिटी थी, ठीक है। इससे पहले भी उठा के देख लेना, आपको बहुत बेनिफिट होगा। ये पेपर सॉल्व करके जाना JEE- Mains के, फिजिक्स और chemistry दोनों के, ठीक है। यहां पर आ जाओ, नीट का क्वेश्चन है, ध्यान से देखना कि ये जो रिएक्शन है C U two B R two H B R के साथ, हम क्या करते हैं यहाँ पर जो है वो इसको, ये डाइजोनियम सॉल्ट को हटा के क्या जोड़ते हैं, बी आर, गाटरमान रिएक्शन का नाम होता है, गाटरमान सिंथेसिस। और जब हम जो है वो ये प्रोडक्ट, यहाँ से ये क्वेश्चन आया, अब इसमें देखना जरा, ये लो गलती कर दी एनटीए ने, है कि यहाँ पर जो है वो ये डाइजोनियम सॉल्ट दे रखा है, ये अपने पास टू है, ठीक है, डाइजोनियम सॉल्ट और C U two C L two दे रखा है, यहाँ पर क्या दे दिया C U two B R. Question solve कर लेते, ये क्वेश्चन जो है वो आपका हो जाता। समझ रहे हो बात को, इतनी ज्यादा सिमिलरिटी है। और देखना जरा, और देखना जरा कि यहाँ पर आ जाओ कि भाई ये देखो क्वेश्चन क्या आया यहाँ से JEE- Mains में, है ना, ये क्वेश्चन है, रिएक्शन आपको जो अल्कोहल की किसके साथ, एच एक्स के साथ रिएक्शन करवानी है अल्कोहल की। ये देखो अल्कोहल की एच एक्स के साथ रिएक्शन करवानी है, यहाँ भी एच बी आर, देखो कितनी सिमिलरिटी है, और क्या सिमिलरिटी चाहिए। और जो है वो कहे कि सर नीट में क्या आएगा, ये आएगा मेरे भाई, एनसीईआरटी आएगी नीट में। ये पेपर जो है तू सॉल्व करके जा, इन पेपर के आसपास का, इन क्वेश्चन के आसपास का कंसेप्ट करके जा, और कितना सिमिलर चाहिए, और जो है वो क्या पूछना चाहते हो तुम, देख लो जरा। ये अगला क्वेश्चन है ना, देखो सरफेस का क्वेश्चन है, कहां से आया है, हेट्रोजीनस कैटलाइसिस से आया है। हेट्रोजीनस कैटलाइसिस, मैं एक चीज आपको बता देता हूं, सरफेस chemistry में आपको हेट्रोजीनस कैटलाइसिस अभी भी पढ़ना है। सरफेस में कोलोइडल सॉल्यूशन पढ़ लेना, हेट्रोजीनस कैटलाइसिस पढ़ लेना। बताऊं क्यों, कोलोइडल सॉल्यूशन का तो एनएमसी की साइट पर मेंशन है सिलेबस का, ठीक है। हेट्रोजीनस कैटलाइसिस का जो है ना वो आपके ऑर्गेनिक की बहुत सारी रिएक्शन है, जैसे कि हाइड्रोजिनेशन, कैटलिटिक हाइड्रोजिनेशन, है ना, तो वहां हेट्रोजीनस कैटलाइसिस का जो कंसेप्ट लगता है, तो वो टॉपिक छोटा सा पैराग्राफ है एनसीईआरटी में दे रखा, वो अभी भी इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ लेना उसको, ठीक है ना। सरफेस chemistry में हेट्रोजीनस कैटलाइसिस का क्वेश्चन आया, इधर देखो क्या आया, heterogeneous catalysis, same to same concept का वहीं से क्वेश्चन उठाया है। आप सोल्व करके जाते ना, आप जो वीडियो देख रहा है ना उसको शायद अफसोस होगा अगर उसने लास्ट ईयर के JEE- Mains के पेपर सॉल्व नहीं करे तो, क्योंकि इतनी ज्यादा सिमिलरिटी इनमें जो है वो देखो कैसे हो सकती है। आप देखो, अच्छा ये भी कोई गारंटी नहीं है कि इस साल इतनी सिमिलरिटी आएगी। लास्ट ईयर सत्रह क्वेश्चन यार, सत्रह question is a big amount, ठीक है, बहुत बड़ा अमाउंट है सत्रह क्वेश्चन सिमिलर होना, सेम कंसेप्ट के होना, आसपास के कंसेप्ट को कवर करना बहुत बड़ा अमाउंट है। इस साल ऐसा होगा जरूरी नहीं है, लेकिन नहीं होगा यह भी तो जरूरी नहीं है ना।
कि इस साल ऐसा नहीं होगा, ऐसा भी तो नहीं बोल सकते ना हम। तो भाई ये है, नेक्स्ट देखना जरा, यहाँ पर देखो क्या लिखा है कि ए आर का क्वेश्चन है। अब देखना ये क्वेश्चन पता नहीं कितना कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में क्रिएट किया था कि सर ये जो वो एनटीए ने गलत दे रखा है, आंसर गलत दे रखा है, बोनस करवा दो। अरे पहली बात तो बोनस करवाना हमारे हाथ में नहीं होता, वो तो जो एनटीए मानेगा तो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। कोई गड़बड़ थी नहीं क्वेश्चन में, लेकिन जो है वो कंफ्यूजन था नीट के बच्चों को। देखो क्या लिखा है, इट्स कॉल्ड एक्टिवेशन एनर्जी, है ना, एक्टिवेशन एनर्जी का क्वेश्चन है। देखो a reaction can have zero activation energy, zero activation energy, ठीक है। अब इधर देखो कि सर रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी जीरो हो सकती है, नहीं हो सकती। भाई JEE- Mains के पेपर सॉल्व करके जाता तो तेरा क्वेश्चन सही हो जाता। ये यहां देखना जरा क्या लिखा है भाई, देखो जरा कि if a reaction है जीरो एक्टिवेशन एनर्जी, देख यार कितनी ज्यादा सिमिलरिटी दे रखी है। अब और क्या बच्चे की जान लोगे, हाँ देखो ये सिमिलरिटी है, इतनी ज्यादा सिमिलरिटी, कहीं कोई कंफ्यूजन वाली बात है ही नहीं, है ना। मैं अभी जो है वो आपको पेपर सॉल्व करवाने नहीं बैठा हूं। क्वेश्चन देखो, लास्ट क्वेश्चन है अपने पास एंटी, जो कि सिमिलर था। क्वेश्चन क्या है, रिडक्शन करवाना है जिंक एच जी एच सी एल, क्या है ये, क्लीमेंसन रिडक्शन है ना। अब क्लीमेंसन रिडक्शन पर JEE- Mains में दो बार क्वेश्चन आया है ना, दोनों अटेम्प्ट, ये दोनों 2023 का जनवरी अटेम्प्ट प्लस 2023 का अप्रैल अटेम्प्ट, दोनों मिलाकर है ये। ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करके जाने हैं। ये देखो क्या क्वेश्चन आया, ये जो है वो JEE- Mains का क्वेश्चन है, कहां से है, क्लीमेंसन रिडक्शन से है, zinc H G H C L Clemmensen reduction का क्वेश्चन है यहां पर। और इसके अलावा यही नहीं, अभी रुको, देखो यहां पर देखना जरा, वही ये तो जो है वो अभी जो क्वेश्चन देखा वही है, ये एक बार और Same to same जो है वो क्लीमेंसन रिडक्शन, वही वुल्फ किश्नर क्लीमेंसन रिडक्शन, एक बार वुल्फ किश्नर पूछ लिया, एक बार क्लीमेंसन, दोनों एक जैसे, दोनों एक ही काम करते हैं, सीओ ग्रुप को सी एच टू में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। तो ये इतनी ज़्यादा सिमिलरिटी है। मैं वापस से बता दूं आपको, JEE- Mains के पेपर आपके 2024 की तैयारी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने सारे पेपर जो है जो जनवरी अटेम्प्ट के थे वो पीडीएफ के फॉर्म में जो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिए हैं, और Telegram चैनल पर भी मैं पीडीएफ जो है वो उनकी भेज दूंगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Telegram चैनल ज्वाइन करें, ठीक है, और वहां पर जो आपको सारी चीज़ें ये मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये है भैया अपने पास आज का वीडियो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और भाई देखो किसी को सिलेक्शन करवाना है तो सॉल्व करो, और बाकी तो जो है वो हमेशा की तरह पिछले साल जो किया था इस साल भी वही करोगे तो जो पिछले साल मिला था वही मिलेगा इस साल भी। मैं नहीं करता, मैं जो है मुझे बिल्कुल भी जो वो ऐसी आपसे अपेक्षा नहीं है कि आप अपनी गलतियों को दोहराओ, अपेक्षा ये है आप अपनी गलतियों से सीखो, है ना। जब तक आप अपनी गलती से नहीं सीखोगे तब तक आपको रिजल्ट भी वही मिलेगा जो पिछली बार मिला था। तो ये मत करना, समझे बात को। तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, कंपैरिजन दोनों का अच्छा लगा हो। अच्छा क्या लगा है इसमें, अच्छा क्या लगना है, आपके फायदे की बात है, है ना। चाहिए सिलेक्शन तो सॉल्व करके जाना, समझे बात को। यहां से मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।